सारी फार्निक्रपेंस, असलम अलेकूं, बजी सेव, इद्रीस सेव, अफिदा सेव शुक्रिया कि उन्होंने अपनी कीमती वाक्त का इस चोटी सी कौशिश को जिसको अभी पे जराई मिलनी है बहुत, अभी मिल नहीं रही है, अपनी वाक्त निकाला और यहां आ गए, टाप हमारा होगा कि लेट्रेचर का इनसानी जिन्दगी पर किया असर हो सकता है, और मुहिप सेपकी कुछ गरागर में कोई फोटगी वगरा हो गए उनके कजन की, तो जो टापिक का डिमांड है, उसने उसके मताबक त्यारी नहीं की, तो हमने एक कोशिश की कि इसको अगले तर में एक इस सिकम की कवर सेशन दाखेंगे, फिर लेट्नेचर का इनसानी जिन्दगी पर किया असरा होंगे, आज मैं आप से, आपके लहज़े में, आपके सोच के मताबक बात करूंगा, क्योंकि यो आप यूथ, और बदकिसमती है कि यूथ से कोई यूथ के मताबक बात न ही करते हैं, यूथ फरस्टेटेड है, यूथ की द्मीम्स खत्म हो गए हैं, तो हमारी कोश्च है कि आज की इस इनफार्मल सेशन में, इनफार्मल तरीक से, उन इशुस को डिसकस करें, उन इशुस पर बात चीद करें, अपनी खेलात एक दुस्ते के साथ इंटरेक्शन कर जो हमको फेस है लेकिन हम किसी से शियर नहीं करें, अब आप जानते हैं कि आपको क्या क्या प्रॉब्लम है, हमारी करत की टोटल जो अबादी है तकरीबन 6 लाक, इस्टिमेटेड अबादी जो है 6 लाक है, उसमें 63 परसंट लोग जो है 6 लाक में से, ओ भी लोग 25 यर्ज आ जोबादी का एक बड़ा हिस्सा तकरीबन 40-50 परसंट तक 14 साल से लेकर 25 साल तक के लोगों को परमश्तम ले अगर हम यूद में, मैं तो हुद को शामिल नहीं करता क्यूंकि मैं क्रास कर गया चालिस की फेगर, महिप सर को शामिल कर लो, पिदा को शामिल कर लो, बाग तु आप खुद सोचें, एक दो जो आपकी रिक्वार्मेंट्स है, जो आपकी जुरूरती है, आपकी जुफीलिंग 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 है, इशिव किया है आज की नुजवान को, इशिव किया है, आपको किया इशिव दरपेश है इस एज में? मसीम मसलन freedom of speech freedom of speech नहीं है के है नहीं है हम किसी के साथ को बुले का पर डिप्रेश डिप्रेशन है आवर राइस की वाइस राइस की वाइस हो रही है आवर हम जो बना चाहते हैं वो हमाने परेशन problem of idea generation gap अवर personality अवर पिजासे आपका की हाल है कि आज की नुजवानों को कौन कौन से मसाहिए मसलिए उनको तलाश भी करना है उनका एहसास भी करना है कि हम उन मसाहिल का किस तरीके से कम से कम मसाहिल हो जाए अपने अंदर कुछ तबदीली लाए कि मसाहिल हत्म हो जाए या आल्मूस्ट चेंज आ जाए हम अपनी बेहवियर में भी चेंज लाए और यूद भी ले आए ताक एक फ्रापर और बेलेंस सुसाइटी यह हमारा मकसद है इन्सेशन का कि हम ऐसी करेक्टर ऐसी बेहवियर डिवालप कर सके कि नुजवान को लोड ली निरसना हो सबसे बड़ा मसलख किया है नुजवान का जी अशार हमारी नसल बजर्गों के सामने चुपती यह नसले नो है हर सवाल का जवाब माद और जब जवाब मंगा जाता है फिर क्यो होता है दियार दियार Tric का इस्तिमाल किया जाता है सवाल ममनु है और यह लिटरेशर के लोग बेटी हुए है बागी साहिब और फेदा साहिब और महिप साहिप और आप सब भी मक्सिमम लिटरेशर के स्टूडेंट है सवाल ही से इलम निकलता है जब सवाल नहीं होगा इलम नहीं होगी, जब सवाल नहीं होगा, मसला नहीं होगा, मसले का हल नहीं होगा, और जब आप सवाल को एक सुसाइटी डिप्रेस करेगी, पिर क्या होगा, सुसाइटी क्या बनेगी, आप फ्यू मीटर बन जाएगी, कि बस जिसने जो कुछ कहा, कालो, जिसने जो कुछ कह कहो जिसनी जो कुछ पहना आप भी पहनो तो आज करो जवान आप खुद सोचे आप खुद तीन है तीन की मसाइल क्या है आज करो सवान सबसे बड़ा मसला किस चीज़ का है लोनिनेस का कि लोनिनेस के है में बेट कर भी तनहा है एडेक्शन हो गई है इस लोनिनेस के हत्म करने के लिए एडेक्शन किस चीज़ का किस चीज़ का एडेक्शन एडेक्शन तो हम नश्य को कहते हैं कि नश्य करते हैं कि अनश्य सरफ नश्य है कि अनश्य सरफ एडेक्शन है हो गये हैं cricket match के साथ भी तो अब किया यह सरफ नश्च जो है यह यह एक्षिन है कि यह फेस्बॉक जो है यह इंटरनेट जो है यह तीवी टिल्लिवीज़न के देखना जो है यह फिल्में को देखना जो है मेफल के अंदर बेट कर टेक्सिंग जो है यह यह इडेक्शन नहीं है तो इस सब इडेक्शन है तो इस इडेक्ट इस इन मसाइल का एंसान इडेक्ट क्यो हुआ यह मसाइल हमारे अंदर क्यों आए क्या आप में सोचा मैं कियों Facebook का एडेक्ट हुआ कि हर वक मेरे हाथ में Facebook मैं कियों हर वक ड्रामों और फिल्मों का एडेक्ट हुआ कि 24 गिंटे में TV देखता हूँ कियों में cricket का एडेक्ट हुआ सबसे बड़ी वजाए है कि आज का नुजवान जो है loneliness का शकार जो वो लोर ने नहीं रहेगा आप एडेक्शन कस रहतम होगी फर इजामपल मैं आपको एक टेक्निक बताता हूँ आप सब स्टेडी करते हैं ना 11 अपरेल से मैट ताम शूर हो रहा है आप में से केंद का मुबाइल 24 गंटे आन होता है अब एडेक्शन से हम कैसे कर सकते हैं पर इजामपल आपने स्टेडिक करनी है उदारा तीन चार गंटे जो भी दो गंटे मुबाइल बेर को टान आफ कर लो एडेक्शन हत्म हो जाएगी एक दो दिन तकलिफ होगी फिर आप आधी हो जाएंगे बॉक्स की कलिप्रेशन कर लेंगे बॉक्स को पढ़ेंगे टीवी देख रहे हैं हो मुबाइल आफ कर दो अब किया है हमने इंगेशन को डिसकस नहीं किया नगे आपके यह मसाइल है मैं आपको मैं बितालिस साल को हूँ आप उनिस साल के हैं Abneanimality यह है कि मैं आप से 42 साल की अमर के मताबिक आप से 19 साल की जो behavior है वो 24 साल चाहता हूं मैं चाहता ह亞ां कि आप भी 40 साल कभी हो कर ले वकार्थ nagणा सर्ण साथा है कि 57 साल कर citale श्जफ ऐसाल चाहता है कि 41 साल कर ले और मुहिच चाहता है कि मेरे साथ 35-30 के बन जाओ आपने 19 साल के हैं आप 30-40 साल के बन सकते हैं अगर बन भी गए ये भी एब नर्मेलिटी है तो सबसे बड़ा मसला जो मुझे नज़वानों के नज़र सामने नज़र आ जाती है वो एब नर्मेलिनेस है दूसरा मसला जिसकी वाज़े से हमारा आच के जो नसल है ये इसको मसाइल पेश आ रहे है directionless आप में से बहुत से यहां मेरे चोटे बेटे बाई बेटी हुए हैं literature के हैं कुछ political science के हैं कुछ sciences के हैं कुछ science से होकर वापस आच में आए हैं direction आप इसको नहीं दी वसीन कर रहा था सिफीर ने ले ली subject अब उनकी mind sit up किया है English literature के लिए किया जरूरत है he don't know बाप दी कहा डाक्टर बनो मैं बनना चाहता था इंजिनियर अब किया होगा गरिजल किया होगा मैं ऐसे डाक्टर बनूँगा इस तरह किया आज के कसाब है मैं कसाब बनूँगा डाक्टर नहीं बनूँगा मेरा humanity's में इंटरस्ट है मेरे पेलेंस मुझ पर जोड दे रहे हैं कि आप इंजिनियर बनो मेट से में लाकु दूर बाग तो रिजल किया होगा society imbalance होगी तो दूसरा मसल़ जो है ये और एक चीज़ अब इस पर आव है शाथ इसमें ज्यादा वुस्टार नहीं का वज़ जो जो है तेंके अक्सर वाले जैन चालें कि मेरे बेटा या बेटी वो मेरे डिकली दाटर बाग जाए बजनियर बाग जाए हम से हमारी फाइश के नहीं पूचाजाए मेरी मज़ नहीं मालूज जाए इस पसर आते हैं यह सारा फोकस इस तरा आ जाए तीसरी जो बड़ी मसला जो मुझे नजर आती है कि आज आज के नुजवान नसल के पास ड्रीम्स नहीं है कितने लड़के ग्रीम्स के लिए कोशिश कर रहे हैं आप में से कितनी लड़के अग्रीम्स के लिए कोशिश कर रहे हैं ग्रीम्स है आपके किसी ने कुछ फ़ाफ दिये हैं फ़ाफ है आपके फ़ाफ क्या करते हैं अजीम अब यह फ़ाफ है आपका अपने फोकस कर लिया इ जो मुझे नजर आती है, कि उनको निकिसी ने उनकों धूज़ाई ही लिने कि ड्रीम्स किया होते हैं, और उनका क्यरदार किया होते हैं, आप थिर्म्स आपके कच्छे हैं या पके हैं, यह आपकी मुटीवेशन फोर्स है, कि आप केस तरह उनको उनकी पेटे उन ख्वाबों की पेटे बागते हैं अब आपका CSS ग्रीम है अब आप उसके लिए अपनी जिंदेगी को उसी हिलाय हामल उन ही रिक्वार्मिंट मतामिक मोल्ड करेंगे उसी तरह आप अपरेट परसेनलिटी को डिवालब करने की कोशिश करेंगे उसी की बेहावियर के मताबर आपना करेक्टर मोल्डेंग करेंगे तो ड्रीम्स जो है यह भी एक बड़ा मसला है कि आज के नुजवान नसल के पास ड्रीम्स नहीं है ड्रीम्स आपको मुटिवेट करती है और चोथी बात अप्रेस्ट है आज की नसल हम तीन चार बाप यहाँ बेटे हुए है हम गर में बच्चे को किस से डराते है जब कोई डलती होती है तो मात कहती है चुप अब उक को बता दूँगा means father is the symbol of oppression, depression कि आपका बाप आपका दोस्ट नहीं होने चाहिए आपको आपसे डरना चाहिए और डर क्या होता है डर क्या करता है इनरकेबिलिटी भी हात्मा कर लेती है इसके साथ आपको दूर कर दीती है आपका रिष्टा मुहबत वाला जो होता है प्रेंग्निस वाला होता है उसको अपने बाप से दूर कर लेता है बाप आपका एक ऐसा होता है जो गेप होता है और फेमिली क्या है फेमिली पहला इंस्टूशन है जो आपकी करेक्टर मॉल्डिंग करता है वहां आप ये फेमिली इंस्टूशन जो है बच्चे को अप्रेस करने का सोर्सा बनता है जहां बाप की तरिए बच्चे को डराया जाता है कि बाप से डरो उससे दूर रहो और नहों तब पड़ मारेगा और ये क्या करते है तो एक फेमिली यहां है इसके बाद यहां हम कालेज में आ जाते हैं कालेज भी एक सिकेंड एंसिटुशन है जो आपकी करेक्टर बेल्डिंग ये स्कूल ये कालेज वहां हमें किस चीज से किस चीज से डराया जाता है से पहले स्कूल में स्टेक हुआ करती दी यहां सेशनल मार्स की अबनर्मेलिटीज हैं कि अपने तगविदारी करनी है हर जायज औ गलत बात पर अगर नहीं करोगी तो मैं आपको यहां 20 मार्स में क्रश करूँ तो यहां भी सोर्स आप प्रस्टेशन वाला तो अब बताएं जो फिमिल इंस्टूशन सोर्स आप अपरेशन है यह एक इडमिक इंस्टूशन जहां हम बहुत कुछ सीखते हैं यह सोर्स आप अपरेशन है तो मेरी परसेनलेटी कहां डिवालप होगी कहां होगी मस्जद भी इसी तरह वहां दोजा की बात ही जाद की जाती है जन्त की बात ही तो मेरी परसेलेटी कहां होगी यहां एक छोता मसला जन्म लेता है नुझमान नसल के पास और की है फरस्टेशन है जब आपनी डिप्रेस होते हैं, आप अप्रेस होते हैं, अपने आइडियस की, आप क्रेटिविटी की बात ही नहीं करते हैं, फिर क्या होता है, आप फ्रस्टेशन का शिकार हो जाते हैं, और जब फ्रस्टेशन का शिकार होते हैं, फिर क्या करते हैं, फिर क्या करते हैं, यह देक्ट हो जाते हैं, किस इसके वाज़ से? जस्ट बिकाद अफ्रस्टेशन, अब मुझे फ्रस्टेट किस नहीं किया? मुझे फ्रस्टेट उस नहीं किया कि मेरे पास कुछ ड्रीम नहीं ते, कुई मकसद नहीं था. में पे मकसद लिंदगी गुदार रहा था. बट्पन में किसी नहीं सिकाया, कालिछ में किसी नहीं सिकाया, महले में किसी नहीं सिकाया जब वकार सिर्द इनकी उमर की लोग थे महले के अंदर आपकी sense of ownership थी सारा महले बच्चे को डानता था, पकड़ता था, सब ओन करते थे आज हम एंडिविजुलिजम का शिकार है, इंपरदियत का शिकार है, मैं आज अपने बतीजे को भी कोई गेर जरूरी तपड़ या डांट नहीं कर सकता, मैं उसको डांट किया है, यह नहीं कि मैं उसको डांट हूँ, It is the feeling of ownership, मेरे feeling of ownership पत्म हो गई है, अब जब sense of ownership के बगेर एक बच्चा बड़ा हो जाता है, क्या बनेगा, एक ऐसा बच्चा, एक ऐसा नौजवान, जिससे सब गिला करते हैं, कि यह बत्थमीज है, बड़ो की इजत नहीं करता है, कलास के अंदर चीछता है, उनके enjoyment के जो expression है हुआ यह नारे, यह उनके expression है, बड़ो की इजत नहीं करता है, फिस्बुक में ज़्यादर टाइम करता है, बुक्स रीडिंग नहीं है, बुक्स रीडिंग हमारे किस सुसाइटी में है, कोई किताब पढ़ता है, लेटेशर का, अपने कोर्स के इलावा, मार्स का हमने बना जहां उनके family भी धर औहाफ वाली होगी, प्रेंग्निस नहीं होगी, जहां उनके college के school का महोल भी straight वाला और दर वाला होगा, अपने आपकी expression उन नहीं कर सकेगा, फिर क्या होगा, क्या चीज बनीगी इस सुसाइटी के अंदर, मुझे कौन सा product में लेगा, मुझे ऐसा product मे नहीं होगे, जो oppressed भी होगा, जो frustrated भी होगा, और जब मैं वो society के अंदर, प्राड़क्त दूँगा, पिर क्या होगा? Environment किस किसम का हो जाएगा? Environment किस किसम का हो जाएगा? A group of oppressed people, frustrated people, जो हर चीज में negativity तलाश करेंगे. Our negativity किया है या आपकी creativity के लोग बेटी हुए है, आपकी negativity जो है, आपके creativity को हत्म करते है. अभी हम बात कर रहे थे, दो थीन महीनों से कर रहे हैं. College magazine की, Editors, Chief Editors, Editors, सब बेटी हुए यहाँ. महाद नहीं कर लाया जा रहा है. बड़ी वचा किया है. महाद नहीं लाया जा रहा है, college magazine की लिए, जो बड़ी शोक से लाती थे लड़के, लड़किया, college magazine college की होसन होती है. लेकिन महाद उसी तरह quality में आ, और अगर है तो इंतिहाब ला रहे हैं. कुछ परणिशाकर ने कहा, कुछ गनीखान ने कहा हो, जा मत कर रहे हैं. दर मेरे creativity को, मेरे idealism का, मेरे dreams का हात्मा करते हैं. ये आज के नुजवान के नजब के मसा है. इसके लावा, आप डर हुए हैं. डर हुए हैं किससे डरते हैं? किससे डरते हैं? future, future से क्यों डरते हैं? क्योंकि आप oppressed है, frustrated है और आपकी dreams नहीं हैं. डर क्यों डरते हैं? क्योंकि आपको गर के अंदर डर दिखाया जाता है, कालिज के अंदर, डर दिखाया जाता है,। मस्जित के अंदर भी 2% की बात लिख करके आपको डर दिखाया है. सब तो डर ही हैं. तो आज के नुजवान खुब जद्द भी है, फियर्ड भी है, फ्राटिंड भी है, अपने मस्तक्बिल से डरता है, कोई PTC कर रहा है, कोई CT कर रहा है, अब ये क्या है, ये PTC और CT की, ये अलम एकबाल की, ये इसाइमेंट वगए, ये क्या है, ये बिसिकली आपके उन फियर का हल है, उन फियर्ड का रिजल्ट है कि आप डर रहें, आपको अपनी ड्रीम्स पर यकीन नहीं, आपको अपने अंदर पर यकीन नहीं, किसी ने आप पर काम नहीं किया, आप एक अच्छो प्राटक्ट नहीं बन पा रहे हैं, दोस्त भी मेरे जैसा, फादर भी डराने वा मस्जद को मौलई होती हो भी डराने वाला, society भी डरान वाली किया होगा, मैं भी डरने वाला प्राटक बन जाओगा, नह पूटिन करूंगा, नहीं कोई तलाश करूंगा, नहीं अच्छी बात ही करूंगा, और जब डरने वाले होँगी, डर किया होगा, डर किया है, negativity of mind है तो मेरा माइन निगेटिव हो जाएगा मैं कि अभी दमाके करूँगा कभी साज़शी करूँगा तो अगर ये चीज़ों में मैं इन्वाल हो जाऊं साज़शी करूँ आपको डराऊं आपको सख्लेक्षिश में बात करूँ कि भी सिशनल मार्च से किस पर प्रोड़क्ट किया निकलेगा एक कैसी कागस एक कैसी कागस जिस पर लेकर होगा 3.9 जीपीए